हलो फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल सोदेसी फॉर्म में आज हम लोग आये हैं रजनीश जी के फॉर्म पे जो की बेगु सराय बिहार में है इन्होंने लगबग 2000 बट का एक लौट डाला है हमी लोगों से बच्चिस लिया थे इन्होंने बहुत अच्छी फॉर्मिंग की है आप इनका फॉर्म का सेट अप देख रहे हैं इन्होंने फॉर्मिंग के साथ कुछ सबजी की खेती भी की है जो कि आप देख रहे हैं कि इदर मिर्ची लगी हुई है दर्द हल्दी की खेती है और साथ में जो बासबली सूपर लेके गए हैं इसमें लत्तर वाली जो सब्जियां होती हैं लोकी निनुवा करेला इस तरह की सब्जियां लगाई थी इससे क्या होता है कि जो सब्जी का वेस्टेज होता है वो मुर्गियों के काम में आ जाता है की आपने एक स्ट्रा इंकम होता है जो डिली इंकम देखे जाता है आपको कुछ ना कुछ इसके साथ सीरेन्स से हम लोग तो जानते ही हैं कि बहुत ही कौश्टिंग कम हो जाता है जाने का हम लोग का बड में साइनिंग अच्छा आता है और बड स्ट्रॉंग रहता है जल्दी विमार नहीं पड़ता है फुर्तीला होता है आप लोग जो देख रहे हैं आईए आपको फॉर्म के अंदर का सेटप दिखाते हैं कैसा है फॉर्म के अंदर आप देख रहे हैं फॉर्म थोड़ा सा खर्चा करके बनाया गया है दीच में देख रहे हैं आप लोहे की पाइंट पे हैं साइट से दिवाल है और हाइट थोड़ा जादा रखा गया है फॉर्म का गैस वेस्ट की परपस से ताकि निकल सके उपर में करकट लगा हुआ है इसमें सुनाली मुर्गी का जो दो हजार का लॉट ड़ा है लगभग ये बड का साइज 700 से 800 ग्राम है इधर आटोमाटिक सिस्टम और द्रिंकर फेडर लगे हुए हैं बर्ड जो होते हैं देशी इन्हें उपर बैठने की आदत होती है इसलिए बीच में कुछ बल्लियां बांधी गई हैं ताकि ये आराम से उपर नेचे बैठ सकें इस्पेस ज्यादा होना ची इस्पेस देख र करता है आपस में लड़ता कम है और चौंच मारने की आदत होती है तो पत्ते बिखाता है कि हम लोग फॉर्म बनाने से पहले त्यारी क्या कर सकते हैं तो हम लोग हरे घास का उपाय कर सकते हैं हम लोग बरसीन लगा सकते हैं हम लोग पीपल लगा सकते हैं इस तरह के जो प् पर पहले से कर सकते हैं और इस तरह से आप लोग भी अपने फॉर्म का मेनेजमेंट कर सकते हैं इसी तरह से अपना प्यार आप लोग बनाए रखें हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना न भूलें थैंक यू फ्रेंड्स